नमस्कार दोस्तों, प्रधानमंत्री Modi देश के किसानों को संबोधित कर रहे हैं। दोपहर का वक्त है और प्रधानमंत्री Modi के इस संबोधन को किसानों को पहुंचाने की कोशिश में बीजेपी के न जाने कितने नेता और बड़े-बड़े तमाम दिग्गज मंत्री अलग-अलग जगहों पर मौजूद हैं। उसमें अमित शाह भी हैं, राजनाथ सिंह भी हैं, स्मृति ईरानी भी हैं, कोई दिल्ली में है, कोई अमेठी में है, शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश के होशंगाबाद में हैं, योगी आदित्यनाथ मोहनलालगंज में हैं। सबने मोर्चेबंदी कर रखी है कि प्रधानमंत्री Modi की नीतियां, उनके फैसले और कृषि कानून के फायदे देश के किसानों तक पहुंचे। और किसानों को प्रधानमंत्री Modi आज 18,000 करोड़ 9 करोड़ किसानों के खाते में ट्रांसफर होंगे और इसका माहौल और इसकी भूमिका कई दिनों से बनाई गई। मैं हूं अभी ghazipur border पर, यूपी दिल्ली का वो इलाका, बॉर्डर का वो इलाका जहां किसान कृषि कानूनों के खिलाफ आंदोलन कर रहे हैं। 30 दिन हो चुके। मैं एक ट्रॉली में बैठा हूं और यहां 1 किलोमीटर तक ऐसी कई ट्रॉली हैं, सैकड़ों हजारों किसान हैं। और इस ट्रॉली में खास बात यह है, इसलिए मैं बैठा हूं, पीछे स्क्रीन आप देख पा रहे होंगे, उस स्क्रीन पर प्रधानमंत्री Modi का संबोधन, संवाद जो भी कहें वो चल रहा है। और इस ट्रॉली में भी कुछ 8-10 किसान बैठे हैं, कुछ बाहर में किसान हैं जो सुन रहे हैं प्रधानमंत्री Modi जो कुछ भी किसानों से कह रहे हैं। और प्रधानमंत्री Modi से संवाद के लिए उड़ीसा, अरुणाचल, हरियाणा और अलग-अलग राज्यों में कुछ किसानों को जोड़ा गया है। वो किसान प्रधानमंत्री Modi से बता रहे हैं कि उन्हें 2000 की जो किस्त मिलती है हर 4 महीने में प्रधानमंत्री सम्मान किसान सम्मान निधि के तहत, उससे उनको कितना फायदा होता है। फिर प्रधानमंत्री उनसे पूछते हैं कि इस सम्मान निधि का क्या इस्तेमाल किया। फिर किसान बताते हैं कि कैसे उसका इस्तेमाल किया और कैसे उन्होंने अलग-अलग तरह की फसलें बोई और उसका फायदा हुआ। और इस संवाद के जरिए दरअसल बीजेपी, केंद्र सरकार और प्रधानमंत्री Modi देश को बताना चाहते हैं कि प्रधानमंत्री Modi की नीतियां, किसानों को लेकर उनका नजरिया और ये कृषि कानून कितना फायदेमंद है। तो मैं यहां इसलिए हूं कि ये आंदोलनकारी किसान हैं। इन किसानों से प्रधानमंत्री Modi का कोई संवाद नहीं है। यहां बैठकर टेलीविजन पर देख जरूर रहे हैं। देखने के बाद इन किसानों से मैं बात करूंगा कि प्रधानमंत्री Modi ने जो कहा उसे सुनकर इन्होंने क्या समझा, और अगर प्रधानमंत्री Modi कह रहे हैं कि ये कानून फायदे के लिए है तो इन्हें ये बात क्यों नहीं समझ में आ रही है, या समझ में आ जाएगी क्या इस संबोधन के बाद? क्योंकि वहां बहुत सारे किसान हैं, बहुत सारे नेता हैं और बीजेपी का दावा है कि करोड़ों किसान आज सुन रहे हैं। और बीजेपी का यह भी दावा है कि दरअसल 20 राज्यों के ज्यादातर किसान सरकार के साथ हैं, चंद किसान, चंद किसान, गिने चुने किसान। और रमेश बिधूड़ी के शब्दों में सुने तो ठलुए गांव के जिन्हें कोई काम नहीं है, अच्छी रजाइयां मिल रही है, गर्म पानी मिल रहा है, खाना मिल रहा है, इसलिए आंदोलन कर रहे हैं। और बीजेपी ने, के नेताओं को, को सुने तो खालिस्तान, चीन और इन सब की मदद से चंद लोग आंदोलन कर रहे हैं। तो इन किसानों से बात करेंगे, लेकिन प्रधानमंत्री के इस भाषण के बाद आप भी सुनिए ये किसान क्या कह रहे हैं जो आंदोलनरत हैं, जिन्हें डर है कि इन कृषि कानूनों से उनका नुकसान ज्यादा होगा, फायदे की तो बात भूल जाएं। तो प्रधानमंत्री Modi का भाषण और किसानों से संवाद, देश के अलग-अलग हिस्सों के किसानों से संवाद, कई किसानों ने फायदे बताए, कृषि कानून के फायदे बताए, किसान सम्मान निधि से उन्हें 6000, 8000, 10000 मिला, उससे उन्होंने कैसे फायदा उठाया, कैसे एक फसल से दूसरी फसल की खेती की तरफ आकर्षित हुए, ये सब प्रधानमंत्री ने पूछा भी और उड़ीसा से लेकर हरियाणा से लेकर अरुणाचल प्रदेश के किसानों ने बताया भी। मकसद ये कि देश के किसानों को ये बताना और समझाना कि न सिर्फ कानून फायदेमंद में फायदेमंद है किसानों के लिए, बल्कि सरकार किसान निधि के तहत जो पैसे देती है या प्रधानमंत्री Modi की जो सोच है वो किसानों के लिए कितना हितकारी है। लेकिन ये किसान क्या प्रधानमंत्री Modi का भाषण सुनकर सहमत हैं? शुरू करते हैं। पहले सबसे पहले पीछे बैठे हैं और मैं शुरू से देख रहा था ये भाषण सबसे पहले से सुन रहे थे। आप, आप कहाँ से आए, क्या नाम है आपका?
हम district Pilibhit, district, district Pilibhit से हैं, कलीनगर तहसील से, माधो टांडा के पास में हमारा फार्म पड़ता है, बराही फार्म, वहाँ से हैं। जगजीत सिंह नाम है मेरा।
तो आपने सुना पीएम का भाषण, इस भाषण में आपको लगा कि बहुत ऐसी फायदे की बात बता रहे हैं जो शायद आप अब तक समझ ना पाए हो, जो भाषण सुनने के बाद समझ में आया, संवाद सुनने के बाद समझ में आया?
नहीं, ऐसा कुछ ना-, नया नहीं है। जो ये तो हम क्या कहें, प्रधानमंत्री सबसे बड़ा गप्पी है। जो जैसे पहले हम लोग तो ये सोचते ये प्रधानमंत्री बनेगा जिन्हें बहुत विकास लाएगा, बहुत चेंजिंग होगा, मगर ये सब जो सिलेक्टेड आदमी हैं, जो सिलेक्टेड हैं, वही सब बता रहे हैं और उसमें नया कुछ नहीं है। ऐ-, जैसे ये लोग बता रहे हैं वैसा कुछ नहीं होता है, वैसे खेती नहीं होती। ये कह रहे हैं पूरा सब खेती धान जो है बिक्री हो गया सरकारी रेट पे। अभी भी दो-दो किलोमीटर की लाइनें लगी पड़ी हैं। धान किसी ने आठ सौ रुपये में बेचा, किसी ने नौ सौ रुपये में बेचा। उससे पहले जो था, उससे पहले हमारी खेती जो धान फसल थी वो सही रेट में बिक जाती थी। अब जब से इन्होंने ये कानून लागू करने के बारे में कहा ही है, तब से तो बहुत बुरा हाल हो गया। अभी तो पूरी तरीके से लागू नहीं हुआ। जब लागू हो जाएगा तो हमें नहीं लगता अभी हमारी गति रहे, कोई खेती करने लायक रह जाएगा।
तो चलिए, इनकी तो ये शिकायत है। अ, आप क्या सोचते हैं? आपने सुना भाषण प्रधानमंत्री का और मैं बहुत किसानों से संवाद भी सुन रहा हूँ और वो किसान कह रहे हैं कि दो दो हज़ार जो चार महीने में मिलता है उससे कैसे उनकी तकदीर बदल रही है, और आप लोग ये मान नहीं रहे हो, आप लोग यहाँ आंदोलन कर रहे हो।
अभी जगतार सिंह बाजवा बाजपुर से, उत्तराखंड से आए हैं।
आपका शुभ नाम क्या है, कहाँ से हो आप?
सबसे बड़ी बात तो ये सोचने वाली है कि आप अभी हम देख रहे थे कि वो किसान हैं जो स्टूडियो में बैठे हुए हैं, जिन्हें D M S S P अपनी कार पे लेकर के गए हैं, वो तो किसान हैं इसकी नज़र में। जो रोड पे बेचारे अपने बैठे हैं वो शायद किसान नहीं है कि उनकी बात सुनना इनके लिए महत्वपूर्ण नहीं है। जो दिल्ली के बिल्कुल नज़दीक और दिल्ली के दरवाजे पर बैठे हैं और दिल्ली में घुसने नहीं दिया जा रहा, और ये उन किसानों को, तो मेरा इसमें व्यक्तिगत एक मानना है कि अगर ईमानदारी का एक परिचय प्रधानमंत्री दें, क्योंकि दो उदाहरण मैं आपको बताता हूँ। एक अभी इन्होंने ऐड दिया अखबार पे, तो उस पर जिस किसान की फ़ोटो लगाई वो किसान शंभू बॉर्डर पे धरने पे था। उससे पहले एक महिला से इन्होंने बात की थी इसी तरीके से,
छत्तीसगढ़ की महिला थी।
उस महिला से जब बात की, जब जांच हुई महिला की, तो वो जो कुछ उसने कहा वो कुछ नहीं था। तो मेरा आज के इससे कहना है प्रधानमंत्री से, आपकी ईमानदारी का पैमाना इससे नाप लेंगे। आज ही आदेश करिए कि जितने किसान बैठाए थे, एक संयुक्त सांसदों की समिति बनाकर के इनकी जांच की जाए कि ये वास्तविक किसान हैं या Bharatiya Janata Party के कार्यकर्ता बैठाए गए हैं डीएम और एसएसपी के माध्यम से, और ये तब पता चल जाएगा। ये हमारी मांग है। दूसरी बात, जो समय समय पर ये
नहीं, ये कहकर आप संदिग्ध बना रहे हैं उनको। अब ऐसा नहीं है कि वो किसान नहीं होंगे, होंगे किसान। आ, उस उनको कार्यकर्ता कहना या खारिज करना सही लगता है, क्योंकि हर आदमी किसी न किसी पार्टी से हो सकता है जुड़ा हो। मुद्दा वो सही है या नहीं है वो हो सकता है, लेकिन वो किससे जुड़ा हो ये शायद बहुत मायने नहीं रखता।
हम प्रायोजित बात कर रहे हैं, हमारे देश में अब सारे किसान रोड पे नहीं है, प्रायोजित किसान है पूरी तरह से।
आपका कहने का मतलब है प्रायोजित हैं।
हम तभी तो कह रहे हैं कि इसकी जांच होनी चाहिए। ये जो ये देश को भ्रम में फैला रहे हैं, एक मीडिया का एक बड़ा वर्ग जो है वो सरकार के साथ मिलकर के इस देश को गुमराह करने की स्थिति में है इस समय, और उसी के तहत ये सारा कार्यक्रम हमें लग रहा है। दो दो हज़ार रुपये वाली यहाँ तक बात है जो देते हैं। आपने जब दो हज़ार रुपये की घोषणा की या छः हज़ार साल का घोषणा की, एक एकड़ पर यूरिया का कितना रेट बढ़ गया, जो पेस्टिसाइड हम यूज करते हैं उसका कितना रेट बढ़ गया, और जो आप कह रहे हो कि ये फसल जो है बिकने की स्थिति वाली बात है, हमारे आज भी नहीं बिके हैं, आज भी मंडियों में तरह तरह से परेशान हो रहे हैं। तो ये पूरी तरह से एक प्रायोजित झूठ हमारा कहना है, जिसे प्रधानमंत्री जी बोल रहे हैं, और ये हमारे देश का दुर्भाग्य है कि हमारे देश का प्रधानमंत्री झूठ की पैरोकारी कर रहा है।
नहीं, मेरे ख्याल से चलिए आपकी राय हो सकती है। आपका शुभ नाम क्या है, कहाँ से आया?
सुखराज सिंह हापड़ से।
सुखराज सिंह, कहाँ से आए? हापुड़ से। आपने भी सुना प्रधानमंत्री Modi का भाषण, पीछे अब चूंकि भाषण खत्म हो गया है शायद, तो आपने भी सुना। अब उसमें प्रधानमंत्री भाषण क्या, वो संवाद कर रहे हैं, दरअसल भाषण कहना सिर्फ सही नहीं होगा। उस संवाद में बहुत सारे किसान जुड़े हैं अलग अलग राज्यों से, और वो बता रहे हैं कि कैसे उनको फायदा हुआ कृषि कानून से और प्रधानमंत्री सम्मान निधि से, और उस फायदे में कोई किसान किसी और तरह की फसल करता था, फिर बागवानी करने लगा, बागवानी का विस्तार हो गया, दो एकड़ से दस एकड़ करने लगा। एक अरुणाचल का किसान को सुना रहा था कि कैसे उसको दस हज़ार रुपये मिले पाँच किस्त में, उससे फ़ायदा हुआ। तो फ़ायदे की इतनी बात तो गिनाया जा रहा है, तो आप इससे सहमत हैं या नहीं?
नहीं, जब हमने शुरू शुरू से सुना था, जब हमें भी लग रहा था दो हज़ार रुपये से हमारा पता नहीं कायाकल्प हो जाएगा। हमने ये सोचा था दो हज़ार रुपया एक एकड़ पे नहीं मिल रहा, पूरे परिवार को मिल रहा है। हमारे दो बच्चे हैं, अब अब इन्होंने सरकारी स्कूल ख़त्म कर दिए हैं। दो हज़ार रुपये में एक महीने की एक बच्चे की फीस नहीं जाती प्राइवेट स्कूलों की, तो खेती पे तो उसमें से लगाएंगे क्या? कायाकल्प होना ही क्या हुआ, एक बच्चे की फीस के पैसे नहीं मिल रहे। अब ये कह रहे हैं हम दो हज़ार दे रहे हैं। हमारा जो धान है वो आठ सौ रुपये में ख़रीद लिया इन्होंने, उसका मार्जिन बना एक हज़ार रुपया। आठ क्विंटल धान के, दस क्विंटल धान का हमें पैसे इन्होंने एक साल में नहीं दिए दस क्विंटल के, जबकि हमारा दस एकड़ धान जो था वो इतने पैसे में बिका, उसमें हमें दो तीन लाख का नुकसान होया। फिर एक और हमारी बासमती धान हम बोते थे जिसका रेट था तीन हज़ार रुपया। ओपन मार्केट की जो प्रधानमंत्री जी बात करें उसमें देखो कैसे लूटा गया। इन्होंने ये सोच लिया हमने छः हज़ार दे दिया, अब बाकी इनको लुटवाने पे छोड़ दें, ये छः हज़ार में बहुत मालदार हो जाएंगे, सारी खेती छः हज़ार में।
लेकिन ये बताइए, ये बताइए, अंग्रेजी में कहते हैं something is better than nothing. कुछ नहीं मिल रहा था यूपीए सरकार में तो 6000 तो मिल रहा हो सकता है आपके लिए जो ट्रैक्टर ट्रॉली वाले लोग हैं या कई एकड़ में जो फसल उगाते हैं उनके लिए साल का 6000 मायने न रखता हो, लेकिन हो सकता है बिहार में, यूपी में, उड़ीसा में, अरुणाचल में जहाँ का किसान है उनके लिए 6000 भी मायने रखता हो।
नहीं, ऐसा सबके लिए मैंने रखता हो। जो छोटा किसान है दो हज़ार में भी उसमें सीड खरीदेगा, खाद खरीदेगा, क्या बागबानी का एक दो हज़ार का तो एक पेड़ नहीं आता। ये कह रहे हैं हमने इतने वो किसान जो बता रहे बाग लगा दिए प्रफुल्लित हो गए, दो हज़ार का तो एक पेड़ नहीं आता, बाग कहाँ से लग जाएंगे? ये सारी बातें सुनने को अच्छी लगती हैं, एक विचित्र नाटक है। हम ये कह रहे हैं छोटे किसान को भी दो हज़ार को उसका बच्चा भी पढ़ेगा, उसका भी पढ़ेगा स्कूल, तो जब सरकारी स्कूल खत्म हो गया प्राइवेट में जाएगा, दो हज़ार में बच्चा पढ़ाएगा या एक बीघा दो बीघा खेती है क्या करेगा, कितना बाग लगा लेगा उसको। ये सारा कुछ डीजल जो है वो बीस लीटर डीजल पच्चीस लीटर डीजल नहीं आता, वो तो आने जाने में खर्च हो जाएगा। ये है, ये इसमें सारी
चलिए बाकी लोगों से आता हूँ आपके पास, बाकी लोगों से। आप बहुत मुस्कुरा रहे हैं, आपने सुना बहुत गौर से प्रधानमंत्री जी का भाषण। क्या है, फसलों के फैसले किसान करेगा, Kisan Andolan से जुड़े, कहाँ से आए, क्या नाम है आपका?
मैं
शायद आपसे कल भी शायद हम लोग मिले थे ghazipur border पे। जी
मिले थे। हाँ जी, हम उत्तराखंड से आए हैं, बलविंदर सिंह मेरा नाम है। और मैं कह रहा हूँ, ये जो कह रहे हैं हम किसानों को लोन दे रहे हैं, केसेस कर रहे हैं, और केसेस आप, आप केसेस की बात जो कह रहे हैं ये प्रधानमंत्री जी, बैंकों से खुद पूछे, पहले भी हमें केसेस मिलता था, उसमें जो टाइम से लिमिट को वापस करता है उसको चार परसेंट ही ब्याज लगता है, और जिसका केसेस खराब हो जाए उसको सात परसेंट लगता था। और ये कह रहे हैं हम चार परसेंट में दे रहे हैं, ये कौन सा नया काम कर दिया? वो जो पहले वाला वही अब हो रहा है, कोई नया तो नहीं हुआ ना। और मैं ये कहना चाह रहा हूँ, चलो मेरा टाइम आपको भी कम है, हमें भी, ये जो है एक आसाराम था और ये झांसाराम है, ये झांसे ही देता है पब्लिक को, जब भी देता है झांसा ही देता है, कोई ढंग का।
नहीं भाई, वो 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 ये तो आपका, ये तो आपका, ये तो, ये तो एक, एक सेकंड, एक सेकंड। लेकिन आज देखिए अट्ठारह हजार करोड़ किसानों के खाते में, नौ करोड़ किसानों के खाते में गए तो अट्ठारह हजार करोड़ तो दिए। सरकार इतने पैसे दे रही है हर चार महीने पे, और वही बता रहे हैं वो। तो आप लोग इन सरकार के अच्छे कामों को किसी के बहकावे में आकर या किसान यूनियन के बहकावे में आकर या विपक्ष के बहकावे में आकर आप लोग समझने सुनने को तैयार नहीं है। ये सरकार और सरकार से जुड़े लोगों का कहना है।
आप जो कह रहे हो, मैं खुद किसान हूँ, उत्तराखंड से हूँ, मेरे जाके खाते में देख लो अगर एक रुपया भी आया हो। दो बार मैंने भी कागज अपने बनवाए, कभी कहते थे खाता नंबर सही नहीं है, कभी आधार कार्ड सही नहीं है, कभी पिन कार्ड सही नहीं है। जी कई बार तो उन्होंने कर दिया, हमने फिर बंदी कर दिया। हमने कहा ये मिलने तो है नहीं, ये तो खाली एक दिखावा है और आ नहीं रहे। और खुद आप।
नहीं, दिखावा कहना गलत होगा शायद। हाँ, आपको नहीं मिला ये हो सकता है, लेकिन जिनको मिला वो अकाउंट ट्रांसफर होता है। जी,
जब माननीय प्रधानमंत्री जी, बलजिंदर सिंह मान है, मैं बरेली से आया हूँ।
आपका शुभ नाम क्या है, कहाँ से आप?
मेरा कहना यह है कि जब माननीय प्रधानमंत्री जी 2014 से पहले जब चुनाव प्रचार कर रहे थे, उसमें चीख चीख के ही कह रहे थे कि हम आपको जो स्वामीनाथन की रिपोर्ट है वो लागू करके देंगे और उसके हिसाब से आपको एमएसपी आपका मिलेगा। तो देखिए, स्वामीनाथन तो बहुत दूर की बात है, अब ये इन्होंने और भी और प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया।
नहीं, स्वामीनाथन की रिपोर्ट उन्होंने कहा कि हमने लागू की, उसमें सिर्फ एमएसपी को लेकर ए टू प्लस फिफ्टी परसेंट और C two plus fifty percent को लेकर।
नहीं, ए टू प्लस दे रहे हैं लेकिन सी टू तो नहीं दे रहे हैं ना ये। तो इसलिए हम ये कह रहे हैं कि अगर वो लागू कर देते तो आज हमारा जो धान गेहूँ है वो सत्ताईस सौ रुपये से ऊपर चला जाता। यहाँ बैठ के स्टूडियो में जो किसानों से वार्ता कर रहे हैं, वो किसान कह रहा था कि मेरा जो सोयाबीन है वो मेरा सोयाबीन जो है मेरा मार्केट में महंगा बिक गया। तो हम भी शुरू से यही कह रहे हैं कि शुरू में जो प्राइवेट प्लेयर आएगा वो तो महंगा खरीदेगा। आज जो आपने देखा होगा वायरल हो रही है, वीडियो वायरल हो रही है, जियो का जो बैग है, जियो लिखा हुआ है उस पर, जियो उस कंपनी खरीद रही है उसको, सोयाबीन को, लेकिन धान गेहूँ नहीं खरीद रही है। धान गेहूँ क्यों नहीं खरीद रही है? हमारा धान गेहूँ आज ही मंडियों में जाके आप देखिए, जो वास्तविकता है वो दो दो किलोमीटर की, जैसे किसान ने कहा कि लाइन लगी हुई है, तो वो उसको क्यों नहीं खरीद रहे? सिर्फ सोयाबीन क्यों खरीद रहे हो आप? तो हमारा कहना यह है कि आज आप महंगा करके खरीद लोगे, लेकिन दो साल बाद जब उस एक कानून बन जाएगा, कानून बनने के बाद तो फिर अपनी मर्जी से खरीदेंगे, वो सस्ता खरीदेंगे और स्टॉक करके मार्केट में जो उसको महंगा बेचेंगे। ये हमारा कहना है।
आपका क्या शुभ नाम है और कहाँ से आए हो आप?
हम उत्तराखंड से आए हैं, बाबा सिंह धारीवाल।
क्या नाम है आपका? तो आपने क्या सुना प्रधानमंत्री के भाषण से, क्या समझे आप? खाली किसान नेताओं के भाषण या मंच से सुन के बागी हो रहे हैं आप लोग, आंदोलनकारी हो रहे हैं, उनको सुन के क्या समझे आप?
ऐसा कुछ नहीं है, हमें भी दिख रहा है जो कुछ है, किसी के बकावा नहीं, कुछ नहीं है। आप जैसे कोई बंदा गलत काम करता है तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमी रह जाती है। जैसे अभी मैं सुन रहा था, नाम लेना भी इसका मेरे लिए कि सही नहीं लग रहा। इनका कहना है कि हम गरीबों को, किसानों को बिल्कुल सही रख रहे हैं, और वो एक किसान कह रहा था कि मैं एक एकड़ कोई दो कनाल का मालिक हूँ, और उसके हाथ और पैर इतने दूध जैसे चिट्टे थे कि चोरी शरेआम पकड़ी जा रही है। और नहीं तो आप इनके हाथ पैर देख लो और अभी हाँ अभी उनकी देख लो, ये देखो काले हुए हैं, मिट्टी में चलने वाले आते हैं ये।
इनके देख लीजिए।
और उनके हाथ और पैर देखो, चोर चोरी करता है, खुरा छोड़ जाता है। पहले तो
आप क्या कहना चाह रहे हो कि वो किसान नहीं थे, ये कह रहे हो आप?
बिल्कुल किसान नहीं है वो। अगर एक एकड़ का मालिक होगा, उसके हाथ पैर और मुंह भी काला होगा, उसके जोड़ों में मैल निकले निकल नहीं सकती है। मैं आठ एकड़ का मालिक हूँ और मेरे हाथ पैर देख लो आप।
जो मेहनत वाले किसान है वो तो यहाँ बैठे हैं ना।
आपको खाली आप समझदार हो, आपको खुद पता चल रहा है इस चीज़ का कि गलत गलत है। और किसी चीज़ में बदलाव नहीं आया। Narendra Modi के थोड़ा सा उसके चेहरे में और उसके कपड़ों में और उस चीज़ में बदलाव हमें दिख रहा है।
अच्छा, ये बहुत सारी चीजें जो कही जा रही है उसमें एक क्या
कभी तो दाढ़ी लंबी हो जाती है, ऊपर से ऐसे हो जाते हैं, कभी पगड़ी।
एक एक बहुत सारी चीज जो बात हो रही है कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की, और सरकार की तरफ से बार बार ये भी कहा जा रहा है, आज भी प्रधानमंत्री मोदी किसानों से संवाद में कह रहे थे कि आपको जो फायदा हुआ आप छोटे किसानों को समझाइए, उन्हें बताइए कि कैसे फायदा हो रहा है। और सरकार की मंशा और मकसद यह है कि किसान जो सरकार से फायदा उठा रहे हैं वो आगे बताएं। आप आज आपने सुना होगा, तो बहुत सारे लोगों को आपने सुना, चूंकि आप लगातार भाषण सुन रहे थे प्रधानमंत्री का, उसमें कुछ तो ऐसी बात दिखी जो शायद छोटे किसानों के फायदे लायक हो या छोटे किसान फायदा उठा पा रहे हों जिन चीज़ों से।
अगर उन चीज़ों से फ़ायदा होता तो इतने काश्तकार जो लाखों की तादाद में इकट्ठा हुआ, वो किस लिए इकट्ठा हुआ? अगर ये कह रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग भी इकट्ठे होकर खेती करो, तो ये काश्तकारों को क्यों नहीं इकट्ठे कर पा रहे हैं? ये इतने दूर दराज से काश्तकारों की बात सुन रहा है, तो जहाँ पे चल के आया ना काश्तकारों में, ये काश्तकार नहीं है, इनकी जांच करवा ले, कमेटी बैठा ले, ये भी तो उचित है ना। इतनी लाखों की तादाद में बैठे हुए हैं, ghazipur border पे बैठे हुए हैं, टिकरी बैठे हुए हैं, सब जगह बैठे हुए हैं, वहाँ से क्यों नहीं उनसे, उनके संग में क्यों नहीं बात करता अभी? उसके लिए तो पैनल बना रहे हैं, दूसरे मंत्री भेज रहे हैं, तीसरे भेज रहे हैं, जहाँ पे क्यों नहीं आ रहा? जहाँ पे अपने आदमी भेजे, इंटरव्यू ले, बात करें उनसे, तो क्या परेशानी है?
ये ये एक सवाल है कि आंदोलनकारी किसान कह रहे हैं कि सरकार उन किसानों से तो बात कर रही है जिन्हें सरकार ने जुटाए या जहां से भी उनका नाम लिस्टिंग हुआ होगा, लेकिन वो किसान जो सिंघू बॉर्डर, tikriborder, गाजीपुर के बॉर्डर पर जहां मैं हूं वहां बैठे हैं, इन किसानों से प्रधानमंत्री सीधा संवाद क्यों नहीं करते? मैं आ रहा हूं आपके पास, जरा एक दो लोगों से और बात करूंगा। आप कहां से आए हो? आप कहां से आए हैं?
हम डिस्ट्रिक्ट पीलीभीत, तहसील पूरनपुर, माधव टांडा।
तो आप किस चीज़ की खेती करते हो?
हम सभी करते हैं, गन्ना, धान, गेहूं, लाही, तिली सब करते हैं।
तो आपने अभी प्रधानमंत्री ने बहुत अच्छे फायदे गिनाए जो प्रधानमंत्री सम्मान निधि है, किसान सम्मान निधि से जो पैसा मिलता है उससे, और कृषि कानून से लगातार इतने देश भर के किसान उसमें शामिल थे। करोड़ों किसानों ने सुना, दर्जनों मंत्री जगह जगह चौपाल कर रहे हैं, हजारों जगह एलईडी स्क्रीन से बताया जा रहा है। तो आप लोग अगर वो सुनेंगे तो शायद फायदा होगा, ये प्रधानमंत्री कह रहे हैं।
या किसानों के ऊपर, क्योंकि सारे पंजे जो उन्होंने ख़त्म कर दिए, लॉलीपॉप दे देते हैं, किसी को पाँच सौ रुपया मंथली, किसी को छः हज़ार रुपया। छः हज़ार का भी हिसाब पाँच सौ रुपया मंथली बनता है। पाँच सौ मंथली पे बच्चे पढ़ा सकता है या अपना भविष्य बढ़ा सकता है, बताइए मुझे। उन्होंने छः हज़ार रुपया दे के तो कह दिया है कि भाई हमारा बिजली का बिल है डेढ़ गुना कर दिया, कहाँ पाँच सौ था कहाँ नौ सौ कर दिया है। हाँ जी, तो कैसे हम अपना भविष्य करेंगे?
ये सवाल है। मैं एक बार आपके पास आता हूं, उससे पहले मैं बता दूं, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को लेकर बहुत अच्छी तस्वीर दिखाने की कोशिश होती है सरकार की तरफ से। और अभी मध्य प्रदेश में जब ये आंदोलन चल रहा है उसी दौरान शिवराज सिंह सरकार की तरफ से कहा गया कि मध्य प्रदेश में कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग से कैसे फायदे हो रहे हैं, और ये जो नए कानून हैं जिसमें एसडीएम को फैसले का अधिकार दिया गया विवाद निपटाने का, जिस पर भी ऐतराज है किसानों को कि सिविल कोर्ट में विवाद निपटाना चाहिए, एसडीएम एडीएम कोर्ट में नहीं, तो कहा गया कि फॉर्च्यून एक कंपनी है जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग कर रही है, तो उस विवाद को एसडीएम ने कैसे तुरंत निपटाया और किसानों की, की समस्या का समाधान हुआ। एक स्टोरी एनडीटीवी पर मैंने देखी, अनुराग द्वारी की स्टोरी है कि कैसे फॉर्च्यून कंपनी ने किसानों से करार किया, जो फसल उगाने के लिए करार किया उसके लिए कीटनाशक और सारी चीज कंपनी ने दी, लेकिन कंपनी ने सैंपल बार-बार रिजेक्ट किया कि ये फसल उस पैमाने पर नहीं है जिस पैमाने पर कंपनी को चाहिए। खेतों में पचासों क्विंटल धान किसान का पड़ा हुआ है, कॉन्ट्रैक्ट का फाइल लेकर वो टेलीविजन के रिपोर्टर को दिखा रहा है, मेरे पास ये फाइल है और ये खेत में सैकड़ों क्विंटल धान है, कंपनी गायब है, उसका कोई खरीदार नहीं है। तो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का एक पहलू ये भी है, सरकार एक पहलू दिखाती है, दूसरा पहलू वो है जो खेतों में धान पड़ा है, कंपनी ने खरीदा नहीं। आपसे बात करता हूं, प्रधानमंत्री बहुत सारी बातें कर रहे हैं, वो तो चलिए उस पर हम बात कर चुके हैं, लेकिन एक पहलू ये भी है कि बार-बार सरकार की तरफ से बातचीत के लिए कहा जाता है। आप लोग यहाँ लगातार ghazipur border पर किसानों की सभाओं में भाषण दे रहे हैं, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं। अब फिर चिट्ठी कल गई, फिर कहा गया कि आप तारीख मुकर्रर करके आप आइए, लेकिन अगर फिर कहेंगे कि नहीं पहले कानून वापस लो और नहीं तो बातचीत नहीं करेंगे, तो ये डेड एंड की तरफ नहीं जा रहा ये आंदोलन।
वो ठीक बात है,
डेडलॉक और डेड एंड मैं बार-बार इस्तेमाल करता हूं, डेडलॉक खुल सकता है, डेड एंड नहीं खुलता।
वो ठीक बात है आपकी, लेकिन इसके पीछे सारा जो विषय है वो तो सरकार की हठधर्मिता पे ही तो निश्चित है। किसान कितनी बार दिल्ली आए, इससे ये आंदोलन शुरू होने से पहले कितनी बार दिल्ली आए और सारी बातें किसानों ने रखी, सारी बातें उनकी सुनी। अब वो बात करने वाली बात कौन सी रह गई है? हमें जो हमें जो मालूम है कि किसान जत्थेबंदियों ने तो ये कहा है कि हमने सारी बात हो गई, अब आप बताइए कि आपको कानून वापस लेने में क्या परेशानी है, आप उस पर बात करिए।
हम आपको ये बता रहे हैं कि इन कानूनों से हमें क्या परेशानी है। सरकार ये क्यों नहीं बता रही है कि हमें कानून वापस लेने में कौन सा कितना बड़ा नुकसान हो जाएगा, ये सरकार ने अभी तक नहीं।
नहीं, सरकार बता रही है कि इस कानून से करोड़ों किसानों को फायदा है और हम किसानों की के हितों की परवाह करते हैं, इसलिए हम ये कानून ला रहे हैं। छोटे किसान, गरीब किसान, सीमांत किसान।
सरकार का एक जुमला ये भी है कि सत्तर साल में पहली बार हुआ, ये भी सत्तर साल में पहली बार हो रहा है कि किसी का ज़बरदस्ती भला हुए जा रहा है, उसको पता नहीं चल रहा कि मेरा भला हो रहा है। इतना सरकार को ये भी दिख रहा है कि किसान के बेटे जीन्स भी पहन रहे हैं, किसान के बेटे अच्छा खा भी रहे हैं और अच्छा पढ़ भी रहे हैं। पढ़े लिखे लोग, वकीलों का पैनल, हाई कोर्ट के वकीलों का पैनल, सुप्रीम कोर्ट के वकीलों का पैनल ये बता रहा है कि ये ये जो बिल है ये किसान विरोधी है। उसका उदाहरण मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे कहते हैं ना, कोई भी चीज़ जब आप चोरी करने जाते हैं, जैसे एक भाई ने अभी कहा कि छूट जाता है, आप कह रहे हो कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग से बहुत अच्छा फ़ायदा है, लेकिन आप कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में जब कोई डिस्प्यूट आएगा तो किसान को न्यायालय में आप जाने की पाबंदी लगा रहे हैं। क्यों लगा रहे हैं भाई?
लेकिन उसके लिए शायद वो प्रस्ताव मानने को तैयार हैं कि हम सिविल कोर्ट में आप जा सकते हैं। कुछ जो अमेंडमेंट के लिए तैयार हैं, संशोधन के लिए, शायद इस पर वो बात करने को तैयार हैं।
चलो चलो, ये एक बात हो गई। ये ये तो आगे की बात है ना। मैं आपको कानून में बता रहा हूँ जो जो स्पष्ट शंका नहीं, जो स्पष्ट निर्धारित है। आपने कहा साहब जितना मर्जी स्टॉक कर सकती हैं कंपनियाँ, हमेशा ही आवश्यक वस्तु अधिनियम के तहत जब भी कोई ज़रूरत से ज़्यादा या लिमिट से ज़्यादा स्टॉक करता था उस पर उस पर कार्रवाई होती थी।
तो होर्डिंग, होर्डिंग के तहत मुकदमा,
क्यों होती थी? जैसे ही स्टॉक बढ़ने लगेगा तो वैसे ही वो महंगाई कितनी बढ़ानी है वो स्टॉकिस्ट के हाथ में आ जाती है, मार्केट।
मार्केट, मार्केट उससे कंट्रोल होता है।
तो ये क्या किसान समझ नहीं रहे हैं? ये तो किसान लड़ाई लड़ रहे हैं, लेकिन आम उपभोक्ता की लड़ाई हो गई है।
तो यही तो वो कह रहे हैं कि एसेंशियल कमोडिटी एक्ट वाला जो तीसरा कानून है, इसमें जो आपकी आशंकाएं भंडारण को, स्टोरेज को लेकर, इन सारे पॉइंट टू पॉइंट पर वो कह रहे हैं कि आप आइए बात करिए। लेकिन अब मुद्दा अटका है कि किसान नेता कह रहे हैं कानूनी, कानून के ढांचे में कमी है और इसलिए इस पर कोई बात नहीं हो सकती और इसलिए पहले कानून वापस ले। ये एक बुजुर्ग हैं, आप कहाँ से आए? आप इधर आइए, बरेली से आए हैं।
साहब बरेली से आया हूँ साहब। जी हाँ।
क्या शुभ नाम है? आप इधर आइए, इधर आइए, इधर आइए, इधर आइए, मैं नीचे आ जा रहा हूँ, काट दीजिए इसको।
मेरा नाम महेंद्र पाल है।
आप, आप कहाँ से आए?
बरेली से आया साहब।
बरेली से। क्या शुभ नाम हुआ?
महेंद्र पाल।
तो आप Kisan Andolan में आए हो, तो क्या चाहते हो, क्यों आंदोलन?
ये तीनों कानून वापस लिए जाएं, तीनों कानून वापस ले लिए जाएं। इससे परेशानी क्या है? जब किसान नहीं चाहता तो इसे वापस ले लें, दिक्कत कौन सी है?
तो आप किस चीज़ की खेती करते हो?
खेती धान है, गेहूं है, गन्ना है।
तो ये किसी ने समझाया है कि कानून की क्या कमी है जिसकी वजह से आप चाहते हो आप?
कॉन्ट्रैक्ट खेती से हमें लाभ ही नहीं है तो हम मतलब इस तो आजकल युवा तो पढ़े लिखे हैं सब, हम तो नहीं पढ़े लिखे लेकिन युवा आजकल सभी पढ़े लिखे हैं, सभी को मालूम है इससे इसका क्या मतलब है, क्या अर्थ है। हमें नहीं मालूम है लेकिन हमारे बच्चों को सभी को सब कुछ मालूम है।
चलिए, तो ये तरह तरह की आशंकाएं हैं और बहुत सारे ऐसे किसान हैं जिन्हें लगता है कि उनके युवा घर में जो युवा सदस्य हैं उन्होंने कानून को समझा है और उसके हिसाब से उन्हें लगता है ये कानून उनके फ़ायदे के लिए नहीं है। यहाँ बहुत सारे लोग हैं, अलग-अलग राय लोगों की आपने सुनी और ये वो लोग हैं जिन्होंने प्रधानमंत्री का भाषण भी सुना है। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो को यहीं ख़त्म करता हूँ, फिर मुलाकात होगी किसी और वीडियो में।